same sex marriage यानी कि मेल की मेल से marriage और फीमेल की फीमेल से। आप सोच रहे होंगे ये कैसे हो सकता है, एक लड़का लड़के से कैसे शादी कर सकता है और लड़की लड़की से कैसे शादी कर सकता है। जी हाँ, इस कॉन्टेक्स्ट में एक पिटीशन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने फाइल भी किया गया है और उसमें टू मेल पर्सन्स ने उनकी marriage को रिकॉग्नाइज करने के लिए एक लॉ पास करने के बारे में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल किया है। उनका कहना है कि वो पास्ट टेन ईयर्स से एक साथ रह रहे हैं और उनकी marriage को रिकॉग्नाइज़ किया जाए। उनके बीच में रिलेशनशिप भी है जो पति और पत्नी के बीच में होते हैं, वो उसी तरह से ये ज़िंदगी को जी रहे हैं। उन्होंने अपने एफिडेविट में पुट्टास्वामी वाले केस का रेफरेंस भी लिया और उन्होंने कहा कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सेम सेक्सेस को भी राइट टू इक्वालिटी प्रदान करने के बारे में जजमेंट पास किया है। इस कॉन्टेक्स्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपना एफिडेविट फाइल किया है और उनका कहना है कि जहाँ तक मैरिजेस का सवाल है, हमारे पर्सनल लॉ कहीं पर भी मेल और मेल की और फीमेल की फीमेल से यानी कि सेम सेक्सेस के marriage को रिकॉग्नाइज नहीं करती और ना ही ऐसा कोई लॉ हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है। अगर हो भी तो हमारा जो सेम सेक्सेस का marriage है वो हमारे सोशल बैकग्राउंड जहाँ तक मैरिजेस का सवाल है उसे सपोर्ट नहीं करता और हमारा जो फैमिली सिस्टम है जो समाज में ताना बाना बनाता है, जो उसका आधार बनाता है, वो पूरी तरह से डिमोलिश हो जाएगा। क्योंकि जहाँ तक मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप का सवाल है उसका मतलब है एक मेल जो कि हस्बैंड बनता है और फीमेल जो कि वाइफ बनती है और उनकी रिलेशनशिप से ऑफस्प्रिंग्स पैदा होते हैं यानी कि उनके बच्चे पैदा होते हैं और फिर जनरेशन आगे के आगे चलती है। लेकिन अगर सेम सेक्सेस के बीच में ऐसा कोई भी मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप रिकॉग्नाइज़ किया जाए तो हमारे समाज का जो आधार है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, पूरा बैलेंस जो है वो इम्बैलेंस हो जाएगा, तो ऐसे मैरिजेस को रिकॉग्नाइज नहीं किया जा सकता। अब क्योंकि ये मामला ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के सामने पेंडिंग है और लेट अस सी कि इस मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या डिसाइड करते हैं। हाँ, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं same sex marriage के बारे में, या ये अलाउ होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, इसके विषय में आप अपने कमेंट्स मुझे ज़रूर अपने कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। मुझे आपके कमेंट्स की वेट रहेगी और जब इस कॉन्टेक्स्ट में कोई जजमेंट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का आएगा तो उस पर भी मैं एक डिटेल्ड वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तब तक के लिए आप मुझे परमिट कीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।